नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. रविवार 29 मार्च माँ स्कंद माता की आराधना की जाएगी, क्योंकि इस दिन पांचवा नवरात्रा है और माँ स्कंद माता की आराधना करने से संतान की प्राप्ति सरलता से होती है। और अगर जीवन में संतान अगर कोई मार्ग भटक रहा है या आप चाहते हैं कि संतान आपका तरक्की करे, तो भी इस दिन माँ की आराधना की जाती है। अगर संतान की तरफ से कोई भी कष्ट हो तो वो भी दूर होता है। माँ को पी आप नहा धोकर पीले रंग के कपड़े पहने, फिर माँ को पीले पुष्प अर्पित करें, पीले फल अर्पित करें। विशेषकर आज के दिन केले का प्रसाद अर्पित किया जाता है। जोड़ा केला अर्पित कीजिएगा, एक की संख्या में मत कीजिएगा। पूजा के बाद आप माँ से संतान संबंधी समस्याओं की मुक्ति के लिए प्रार्थना करें। इस दिन ज्योतिष की दृष्टि से देवगुरु बृहस्पति को मजबूत करने के लिए भी माँ की पूजा की जाती है, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति संतान के कारक हैं। और इस दिन अगर आप चाहते हैं कि गुरु आपका मजबूत हो, जीवन में बहुत चीज़ आपका खुद ब खुद हो, क्योंकि गुरु के पास बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको दे सकते हैं, तो उनको मजबूत करने के लिए ओम ग्रांग ग्रींग ग्रौंग सह गुरुवे नमः, ओम ग्रांग ग्रींग ग्रौंग सह गुरुवे नमः, इस मंत्र का 108 बार जप कीजिए और बृहस्पति मजबूत होने की माँ से प्रार्थना कीजिए। माँ को चूँकि पांचवा जो माँ का रूप है वो स्कंद माता का है, तो माँ को केले का भोग लगाना है और आपने जो केले का भोग लगाया है प्रसाद के रूप में ग्रहण कीजिए। संतान संबंधी बाधाएं या फिर आपका स्वास्थ्य संबंधी कोई परेशानी है तो वो दूर हो जाती है। माँ को इस दिन आप पाँच पाँचवें दिन तमाम तरह के उपाय भी किए जाते हैं और उनमें से धन की कभी कमी ना हो जीवन में, धन बचने के लिए नवरात्रि में आप आज के दिन या फिर किसी भी दिन, वैसे आज के दिन ही करें तो अच्छा है, क्योंकि इस दिन देवगुरु से संबंधित आराधना की जाएगी माँ स्कंद माता की। करेंगे क्या, दो हल्दी की गांठ, गोटा हल्दी होता है ना, जिसको जो पाउडर नहीं, समूची हल्दी, दो गांठ लीजिए हल्दी की, पीली हल्दी की, और माँ को अर्पित कर दें। फिर आप पूजा वूजा करने के बाद इस हल्दी को उठाकर आप चाहें तो पीले कपड़े में लपेटकर या वैसे भी आप अपने धन के स्थान पर रख दें। पूरे साल वहाँ रहने दें और पुरानी वाली जो हल्दी है उसे जल में प्रवाहित कर दें या फिर मिट्टी में दबा दें। ऐसा करने से जीवन में धन की कमी कभी नहीं होगी और तमाम समस्याएं भी समाप्त हो जाएगी।
वैसे तो नवरात्र के दिनों में बहुत सारे आराधना करने के विधान हैं, लेकिन एक बात हमेशा ही याद रखें, इन नौ दिनों में सुबह शाम अगर आप कपूर जलाकर माँ की आरती करते हैं, घर में कपूर जलाकर कपूर का जो धुआं है घर का वातावरण को शुद्ध करेगा और घर में कलह कलेश भी नहीं होगा और आपके घर में कोई बीमार भी नहीं पड़ेगा। तो धन धान्य के लिए आपको हमने उपाय बताए। आज हम आप माँ को प्रसन्न करके जीवन में संतान और धन की कामना को पूर्ति कर सकते हैं। हम आपसे विदा लेते हैं। पसंद आए तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव।